बच्चों, आपने अपने आसपास के क्षेत्रों में जब बारिश का समय होता है तो नदी नालों को या छोटी वाहिकाओं को बहते हुए तो देखा ही होगा। क्या आपके गांव या शहर के आसपास कोई नदी बहती है? और क्या वो नदी ग्रीष्म ऋतु में जब गर्मी का मौसम होता है तो सूख जाती है और बारिश में उसमें बाढ़ आ जाती है? कुछ इस टाइप के प्रश्न जो आ, आपके मन में भी उठते होंगे कि ऐसा क्यों क्यों वो ग्रीष्म ऋतु में सूख जाती है। बच्चों, ये सब जो हमने कहा कि बारिश के मौसम में छोटी नालिकाओं और छोटी वाहिकाओं या नदियों के रूप में पानी का ओवरफ्लो होकर बहना या कई छोटी बड़ी नदियों की भी हम बात करें तो ये सब मिलकर हम इसे अपवाह कहते हैं। और हमारे भारत में यदि हम देखें तो बहुत सारी छोटी बड़ी नदियाँ यहाँ पर मिलती हैं। और ये छोटी बड़ी नदियाँ जो हैं, चाहे वो नदी छोटी हो या बड़ी हो, ये हमारे लिए एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है। और प्राकृतिक संसाधन क्यों? क्योंकि हमें पता है हमारा भारत जो है वो एक कृषि प्रधान देश है और कृषि के लिए चाहे वो सिंचाई के लिए हो या फसलों को बोने के लिए हो, सभी चीज़ों के लिए जल की आवश्यकता होती ही है। बिना जल के हम कृषि की कल्पना नहीं कर सकते। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि हमारे भारत के लिए तो ये चाहे छोटी धाराओं की बात करें, वाहिकाओं की बात करें या छोटी बड़ी नदियों की हम बात करें, ये हमारे लिए एक जीवनदायिनी का काम करती है या हमारे लिए जीवन देने वाली एक रेखा के रूप में हम इसे मान सकते हैं। तो आप समझ ही गए होंगे कि इन नदियों का आ, हमारे लिए अध्ययन करना क्यों आवश्यक हो जाता है, क्यों इतना महत्वपूर्ण है। तो चलिए आइए हम इसी पर चर्चा करेंगे। हमारे चैप्टर का नाम है अपवाह या ड्रेनेज। आज हम अपवाह पर चर्चा करते हैं। तो अभी जैसे मैंने कहा, अपवाह का मतलब ही है कि छोटी जलधाराओं के रूप में या छोटी जलवाहिकाओं के रूप में या नालों या नदियों के रूप में जल का प्रवाह होना, जल का बहना ही अपवाह कहलाता है या ड्रेनेज कहलाता है। अब ये जो ड्रेनेज है या अपवाह होता है, किसी भी स्थान में एक निश्चित मार्ग का अनुसरण करती है। बच्चों, आप इसे इसी बात से समझ सकते हैं कि अगर आपके घर के फर्श पर आप एक गिलास या जितनी भी मात्रा में पानी गिरा देते हैं, तो यदि आपको जानना है कि आपके घर का फर्श जो है वो समान है या कहीं पर ऊंचा नीचा तो नहीं है, तो ये करने के लिए जब फर्श पर आप पानी गिराते हैं तो आप देखेंगे कि जिस तरफ ढाल होता है वो गिराया गया पानी उसी ढाल के अनुरूप फर्श पर बह जाता है। तो ठीक उसी प्रकार चाहे हम किसी भी जल मार्ग की बात करें, किसी भी जल वाहिकाओं की बात करें, नदी नालों की बात करें, तो वो हमेशा अपवाह जो है वो एक ढाल का अनुसरण करती है। हम कह रहे हैं कि निश्चित मार्ग का अनुसरण करती है और वो मार्ग कैसा होगा, ढाल के अनुरूप जो है वो बहती है। और कोई जलवाहिका या कोई नदी नाले जो हैं जब किसी निश्चित मार्ग या निश्चित दिशा का अनुसरण नहीं करती है तो अक्सर ये देखा जाता है कि वर्षा का जब मौसम होता है, बारिश के मौसम में उसे बाढ़ का सामना करना पड़ता है। तो ये हो गई अपवाह की बात और आज हम अपने भारत के अपवाह पर, ड्रेनेज पर चर्चा करेंगे। इस अपवाह पर चर्चा करने के पहले कुछ छोटे बड़े टर्म्स हैं लेकिन बहुत इम्पॉर्टेंट है, उस पर चर्चा करना हमें और महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि आगे जब हम इस अपवाह या ड्रेनेज के विषय पर बात करेंगे तो ये टर्म्स, ये शब्द जो हैं वो बार-बार उपयोग किए जाएंगे और बिना इन टर्म्स को समझे आप अपवाह को नहीं समझ पाएंगे। तो अभी हमने देख लिया कि अपवाह जो है वो जल का नदियों, नालों, छोटी वाहिकाओं के रूप में बहना अपवाह होता है। अब अपवाह या ड्रेनेज के बाद हम देखते हैं ड्रेनेज सिस्टम या अपवाह तंत्र। जब किसी क्षेत्र में अपवाह होता है तो वो एक छोटी बड़ी नदियों और उन नदियों में भी हम देखेंगे एक मुख्य नदी होती है और उसकी अन्य जो है वो छोटी बड़ी सहायक नदियां होती हैं, जो सभी सहायक नदियां आकर उस मुख्य नदी में मिल जाती हैं और ये ये सभी नदियां जो हैं वो मिलकर एक जाल, एक तंत्र, एक सिस्टम का निर्माण करती हैं और इसे ही हम अपवाह तंत्र या ड्रेनेज सिस्टम कहते हैं। हाँ, ये जब हम ड्रेनेज सिस्टम की बात कर रहे हैं तो हम देखेंगे कि ये इसकी उत्पत्ति से लेकर उसके मुहाने तक नदी जो है किसी भी एक स्थान विशेष से निकलेगी, मतलब एक उसका उत्पत्ति स्थान होगा और उसके बाद उसका अंत भी होगा किसी न किसी स्थान पर, चाहे वो झील हो, सागर हो या महासागर हो। तो पूरे इस नदी की उत्पत्ति से लेकर उसके मुहाने तक का जो सफ़र होता है उसमें जितनी भी सहायक नदियां एक मुख्य नदी में आकर मिलती हैं, उसके जल के वॉल्यूम को, आयतन को बढ़ाती हैं। साथ ही वो उस रास्ते में, उस सफ़र के दौरान जितनी भी प्रकार की स्थलाकृतियों का निर्माण करेगी, जो एक सिस्टम बनाएगी, ये सभी को मिलाकर हम इसका अपवाह तंत्र या ड्रेनेज सिस्टम कहते हैं। अब ड्रेनेज सिस्टम या अपवाह तंत्र के बाद हम देखते हैं अपवाह बेसिन, अपवाह द्रोणी या ड्रेनेज बेसिन। ये ड्रेनेज बेसिन क्या होता है? हमने भी अपवाह तंत्र की बात की थी तो उसमें हमने देखा कि एक मुख्य नदी और उसकी सहायक नदियां जितनी भी उससे आकर मिलती हैं उसमें अपना जल विसर्जित करती हैं और उत्पत्ति से लेकर आ, उसके मुहाने तक के सफ़र में जो जो स्थलाकृतियाँ बनती हैं, जिस प्रकार की वो संरचना या जाल का निर्माण करती है, ये सब मिलाकर ड्रेनेज सिस्टम कहते हैं, अपवाह तंत्र। लेकिन वो जितनी भी नदियाँ उसमें आकर मिल रही हैं वो पूरा एक जो क्षेत्र है, जब हम उस क्षेत्र के विषय में बात करते हैं कि एक नदी और उसकी सहायक नदियाँ जितने भी क्षेत्र से अपना जल लेकर आती हैं और मुख्य नदी में मिलाती हैं या मुख्य नदी का अपवाह क्षेत्र जितना होता है, मुख्य नदी के साथ साथ उसकी सहायक नदियों का जो अपवाह क्षेत्र होता है, जितने स्थान से, जितने क्षेत्र से वो जल को बहा कर ला रही है, उसे ड्रेनेज बेसिन या अपवाह बेसिन जो है वो कहा जाता है। अब आपके मन में ये प्रश्न जरूर उठना चाहिए कि यदि हम विश्व पर विश्व स्तर पर बात करें तो विश्व में सबसे बड़ी नदी द्रोणी, रिवर बेसिन कौन सी नदी का है? तो बच्चों, दक्षिण अमेरिका में जो अमेज़न बेसिन है, अमेज़न बेसिन के द्वारा जो बेसिन बनाया जाता है, ये river basin, Amazon river basin जो है वो विश्व की सबसे बड़ी नदी द्रोणी है। और जब हम भारत की बात करें तो हमारे भारत में गंगा नदी का बेसिन जो है वो सबसे बड़ा है, इसका अपवाह क्षेत्र जो है वो सबसे बड़ा है। अब इसी में एक आ, बात आप और समझ लीजिए कि ये जो अपवाह बेसिन या अपवाह द्रोणी आप देख रहे हैं, इस पिक्चर के माध्यम से आप समझ सकते हैं। यहाँ पर आपको दो रिवर बेसिन नज़र आ रहे हैं। एक जो है बीच में ऊंचा उठा हुआ क्षेत्र है। यदि आप इस ऊंचे उठे हुए क्षेत्र को छोड़ दें तो हम देख रहे हैं इसके दोनों ढालों पर दो नदियां जो हैं वो प्रवाहित हो रही हैं। एक मोटी नदी या हम कहें एक मोटी रेखा के रूप में मुख्य नदी नज़र आ रही है और उससे अनेक छोटी बड़ी जो है पतली धाराएं, कुछ बड़ी धाराएं जो हैं वो आकर आ, उस मुख्य नदी में मिल रही हैं। और उन सहायक नदियों की भी और छोटी सहायक नदियां हैं जो उन सहायक नदियों में आकर मिल रही हैं। तो एक तरफ एक रिवर बेसिन दिख रहा है और उस पिक्चर के लेफ्ट हैंड साइड पार्ट में भी हमको एक और रिवर बेसिन, दूसरी नदी की द्रोणी या दूसरा रिवर बेसिन जो है वो नज़र आ रहा है।
तो हम क्या देख रहे हैं कि ये दोनों ही बेसिन, रिवर बेसिन जो हैं वो ढाल के अनुरूप प्रवाहित हो रही हैं और ये मिल नहीं रही हैं। अभी ये जो ऊंचा उठा हुआ क्षेत्र आपको बीच में नजर आ रहा होगा, जिसके माध्यम से ये दोनों रिवर बेसिन जो हैं अलग हो रहे हैं, इसे ही इस ऊंचे उठे हुए क्षेत्र को हम जल विभाजक कहते हैं या वाटर डिवाइडर कहते हैं। तो मैं आपको और सरल शब्दों में समझाना चाहूँगी। एक ऊंचा उठा भाग या अपलैंड या वो कोई पठारी क्षेत्र हो सकता है, कोई पर्वतीय क्षेत्र हो सकता है, जिसके माध्यम से जब कोई दो नदी द्रोणी जो है अलग हो जाती है या दो नदियों का जल जो है वो विभाजित हो जाता है, अलग हो जाता है, तो उस जल को विभाजित करने वाले क्षेत्र को जल विभाजक या वाटर डिवाइडर कहते हैं। तो इसमें अभी आपने तीन टर्म्स देखे, पहला अपवाह या ड्रेनेज, दूसरा अपवाह बेसिन या ड्रेनेज बेसिन और तीसरा जो है वो आपका जल विभाजक या वाटर डिवाइडर। बच्चों, इस अपवाह बेसिन के अंतर्गत ही मैं आपको समझाना चाहूँगी कि कोई नदी अपनी सहायक नदियों के साथ जितने क्षेत्र का जल लेकर आता है वो उस नदी का कैचमेंट एरिया या जल संग्रहण क्षेत्र कहलाता है। कभी आपसे छोटे प्रश्न के रूप में पूछा भी जा सकता है कि नदी का कैचमेंट एरिया या नदी का जल ग्रहण क्षेत्र क्या होता है। तो आप एक सरल शब्द में इसे बताएंगे, एक नदी जितने क्षेत्र का जल प्रवाहित करके अपने साथ लेकर आती है वो पूरा एरिया, वो क्षेत्र जो है वो उस नदी का कैचमेंट एरिया या जल संग्रहण क्षेत्र कहलाता है। अच्छा बच्चों, इसमें छोटी बात और, अभी हमने रिवर बेसिन की बात की थी, अपवाह द्रोणी की, तो हम देखेंगे जो नद, बड़ी नदियां होती हैं, बड़ी नदियों के आ, जल संग्रहण क्षेत्र को या जितने क्षेत्र से वो जल लेकर आती है वो अपवाह द्रोणी कहलाती है। और जो छोटी नदियां जिनका बेसिन होता है, जो छोटी नदियों का जो बेसिन होता है उसे जल संभर जो है वो कहा जाता है। तो यही जल संग्रहण के आधार पर इन नदी द्रोणियों को या अपवाह बेसिन को कुछ वर्गों में विभाजित किया गया है। आइए हम देखते हैं कि वो कौन-कौन से वर्ग हैं। तो पहला है आपका प्रमुख नदी द्रोणी। ये एक प्रमुख नदी द्रोणी जो है एक ऐसा क्षेत्र होता है या उस नदी बेसिन का क्षेत्र होता है जिस नदी का अपवाह क्षेत्र 20,000 वर्ग किलोमीटर से अधिक होता है, उसे हम प्रमुख नदी द्रोणी कहते हैं। और हमारे भारत में ऐसी 14 नदी द्रोणियाँ जो हैं वो चिन्हांकित की गई हैं, जिसमें प्रमुख रूप से है सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र, साबरमती, माही, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, नर्मदा, ताप्ती, ब्राह्मणी, पेन्नार और स्वर्णरेखा। ये जो नदियाँ हैं भारत में प्रमुख नदी द्रोणी के अंतर्गत इन्हें शामिल किया गया है। दूसरा है मध्यम नदी द्रोणी। तो ऐसी नदी द्रोणियाँ जिनका अपवाह क्षेत्र 2000 से 20,000 वर्ग किलोमीटर के बीच में होता है, उन्हें मध्यम नदी द्रोणी के अंतर्गत शामिल किया जाता है। और भारत में कुल ऐसी 44 नदियां जो हैं वो चिन्हांकित की गई हैं, जिसमें प्रमुख रूप से पेरियार है, मेघना है और कालिंदी। ये कुछ नदियां जो हैं वो मध्यम नदी द्रोणी के अंतर्गत शामिल की गई हैं और इनके अलावा और भी 41 RIVERS जो हैं वो इसके अंतर्गत शामिल की गई हैं। अब तीसरा हम देखते हैं लघु नदी द्रोणी। लघु नदी द्रोणी ऐसी नदियों का अपवाह क्षेत्र होता है जिन नदियों का अपवाह क्षेत्र 2000 वर्ग किलोमीटर से कम होता है, उन्हें हम लघु नदी द्रोणी के अंतर्गत शामिल करते हैं। और इसमें बहुत सारी छोटी-छोटी नदियां जो हैं वो इस नदी द्रोणी के अंतर्गत शामिल की जाती हैं। बच्चों, हम बार-बार नदी शब्द उपयोग कर रहे हैं। नदी द्रोणी, नदी हाँ, आ, का तंत्र, मतलब अपवाह, किसी नदी का अपवाह तंत्र, ड्रेनेज सिस्टम या आ, किसी नदी का रिवर बेसिन, नदी द्रोणी। तो नदी क्या है? नदी तो हमने देखा कि आ, जल को बहा, जिसके साथ जल का बहाव होता है, लेकिन आ, उसकी कुछ शर्तें होती हैं। तो आ, हम देखेंगे कि जिन नदियों की लंबाई या जिन जलमार्गों या वाहिकाओं की जो लंबाई है वो लगभग 1.6 किलोमीटर होती है, उसे ही नदी के अंतर्गत जो है वो शामिल किया जाता है। और हमारे भारत में ऐसी कुल 10,360 नदियां जो हैं वो इसके अंतर्गत चिन्हांकित की गई हैं। तो बच्चों, ये हो गई बात। आ, हमने देख लिया कि ड्रेनेज क्या है, ड्रेनेज बेसिन, वाटर डिवाइडर, और इसके बाद फिर रिवर बेसिन का हमने क्लासिफिकेशन देखा और साथ ही नदी के अंतर्गत हम कितनी लंबाई वाली जलवाहिकाओं को शामिल करेंगे, इस बात पर हमने चर्चा की। अभी थोड़ी देर पहले मैंने कहा था कि नदी, जब हम नदी सिस्टम या रिवर सिस्टम देख रहे थे, ड्रेनेज सिस्टम या अपवाह तंत्र की हम बात कर रहे थे, तो हमने देखा था कि नदी की उत्पत्ति, मतलब नदी का जन्म होगा किसी एक स्थान से, किसी एक स्थान से उसकी उत्पत्ति होगी। और अक्सर हम देखते हैं कि नदी की उत्पत्ति किसी ऊंचे क्षेत्र से होती है, चाहे वो पठारी हो या पर्वतीय क्षेत्र हो या कोई अपलैंड हो, कोई ऊंची भूमि हो, वहीं से नदी की उत्पत्ति होती है। तो जहाँ से नदी के लिए जल का सोर्स मिल रहा है, उससे उस स्थान को हम नदी की उत्पत्ति स्थान कहते हैं।
और उसके बाद वो अपने सफ़र के दौरान, सफ़र के दौरान मतलब हम अब हमने अभी कहा ना कि नदी की उत्पत्ति किसी पर्वतीय क्षेत्र से होगी, उस पर्वतीय क्षेत्र से फिर वो ढाल के अनुरूप बहती हुई घाटी में आएगी, घाटी के बाद पर्वतपात क्षेत्र में आएगी, मतलब पर्वत के निचले हिस्से में आएगी और उस निचले हिस्से से प्रवाहित होती हुई मैदान में प्रवेश करेगी। फिर मैदान के बाद अंत में वो जो है अपना अपने अपना जल जो है वो किसी झील, समुद्र या महासागर में गिराएगी। तो जब वो अपने जल को अंत में उसकी अंतिम अवस्था जो होती है, जहाँ पर वो किसी झील, सागर या महासागर में मिल जाती है, उसे हम नदी का मुहाना या माउथ कहते हैं। तो नदी की उत्पत्ति से लेकर उसके मुहाने तक के सफ़र में उसकी कुछ अवस्थाएँ होती हैं, कुछ स्टेजेस होते हैं। बच्चों, आप इसे ठीक उसी प्रकार समझ सकते हैं जैसे किसी मनुष्य के जन्म से लेकर मृत्यु तक जो उसकी विभिन्न अवस्थाएँ होती हैं, जैसे बाल्यावस्था है, युवावस्था है, प्रौढ़ावस्था है और फिर वृद्धावस्था और उसके बाद फिर उसके जीवन का अंत हो जाता है। और हम देखते हैं कि भाई जब मनुष्य का युवावस्था होता है, वो यूथ स्टेज में होता है, तो उसकी कार्य क्षमता बहुत अधिक होती है और जैसे जैसे वो मैच्योर स्टेज के बाद वृद्धावस्था में आता है तो उसकी कार्य क्षमता बहुत कम रह जाती है। ठीक इसी प्रकार नदी की भी तीन अवस्थाएँ होती हैं, जहाँ से उसका जन्म होता है, मतलब नदी की उत्पत्ति से लेकर उसके मुहाने तक के सफ़र में उसकी प्रमुख रूप से तीन अवस्थाएँ होती हैं और इन तीनों ही अवस्थाओं में उस नदी की कार्य क्षमता जो है वो अलग-अलग होती है। अब नदी की कार्य क्षमता मतलब नदी की कार्य क्षमता का अर्थ है कि जब वो अपने यूथ स्टेज में होती है, उत्पत्ति से जब उत्पत्ति स्थान से लेकर जैसे ही वो आगे बढ़ती है, मतलब कि वो किसी पर्वतीय क्षेत्र में घाटी से होकर प्रवाहित हो रही है, तब उसमें चूँकि ढाल भी बहुत अधिक होता है और जल की जो मात्रा होती है, जल का जो आयतन होता है, वो एक सीमित क्षेत्र से होकर प्रवाहित होता है, जिसके कारण वो अपने यूथ स्टेज में या युवावस्था में बहुत ज़्यादा अपरदन का कार्य करती है। फिर जैसे जैसे वो आगे की तरफ बढ़ेगी, उसका ढाल मंद होगा, जल का जो आयतन है वो एक बड़े क्षेत्र में फैल जाएगा। तो फिर हम देखेंगे कि उसमें अपरदन का कार्य तो होता ही है, लेकिन वो कम होगा, कटाव की प्रक्रिया कम होगी और साथ ही साथ जो है वो डिपॉजिशन या निक्षेपण का भी कार्य करेगी। और अंत में जब उसकी वृद्धावस्था आ जाती है तो वो किसी भी प्रकार से कोई कटाव नहीं करती, वो निक्षेपण का कार्य करती हुई अपने अंतिम पड़ाव पर, जिसे हम कहते हैं कि चाहे वो झील में अपना जल विसर्जित करे या किसी सागर या फिर महासागर में, और उसके जीवन का, उस नदी के जीवन का अंत हो जाता है।
तो आइए आज अब हम इसी पर चर्चा करते हैं कि नदी की ये तीन अवस्थाएं कौन-कौन सी होती हैं। सबसे पहले प्रमुख तीन अवस्थाओं की हम बात करेंगे, युवावस्था या इसी को हम यूथ स्टेज भी बोलते हैं और हम इसी को ऊपरी भाग या अपर कोर्स भी कहेंगे। ये सभी शब्द के मायने अर्थ जो हैं वो एक ही हैं। और दूसरा जो है वो आपका मैच्योर स्टेज है, प्रौढ़ावस्था है, मध्य भाग या हम इसे मिडिल कोर्स भी कहते हैं। और तीसरा आपका ओल्ड स्टेज, निम्न भाग या लोअर कोर्स के नाम से भी जानते हैं। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं यूथ स्टेज, प्रौढ़ावस्था या अपर कोर्स। आ, नदी जब जैसे ही अपने पर्वतीय क्षेत्र, किसी पर्वतीय क्षेत्र से निकलती है तो आ, पर्वतीय क्षेत्र के ढलानों से जब नदी बहती है तो यहाँ पर देखा जाता है नदी के इस, आ, इस स्टेज में कि वो अपनी घाटी को गहरा करने का कार्य करती है। इरोजन का काम तो करती ही है यूथ स्टेज में, लेकिन इरोजन कैसा कि वो घाटी को गहरा बनाती है, मतलब अपने पार्श्वों को वो कम काटती है, पार्श्वों का कटाव कम करती है। नदी अपनी तली को ही बहुत ज़्यादा कटाव करती है, या हम कहें कि तली को काटकर वो और ज़्यादा से ज़्यादा गहरा बनाने का कार्य जो है करती है। और वो इसलिए कि नदी का फ्लो जो है, नदी के जल का बहाव जो है, हम देख पा रहे हैं इस पिक्चर के माध्यम से कि एक बहुत ही सक्रिय क्षेत्र से होता है और ढाल भी जो है वो बहुत तीव्र होती है। तो वो बहुत ज़्यादा कटाव करके नीचे की चट्टानों को उखाड़ कर अपने साथ बहा कर लेकर जाती है। तो प्रमुख रूप से जो स्थलाकृति है, जो नदी अपने इस यूथ स्टेज या युवावस्था में निर्माण करती है, वो घाटी का निर्माण करती है, घाटी और जलप्रपात। तो घाटी में भी हम देखेंगे यू आकार की घाटी, जो हिमनद होती हैं वो यू आकार की घाटी, और नदियां जो हैं वो वी आकार की घाटी का निर्माण करती है। और इसी प्रकार से गार्ज, गार्ज मतलब और गहरी और एकदम सकरी घाटी से हम गार्ज के बाद फिर कैनियन, आई आकार की घाटी भी कहते हैं कैनियन को। तो मतलब घाटी के ही प्रकार हो रहे हैं अलग-अलग, जितना ज़्यादा वो गहरा कर रही है, जितनी गहरी और सकरी घाटी का निर्माण करती है, उसके आधार पर भी आकार की घाटी, फिर गार्ज और कैनियन।
तो अलग-अलग प्रकार की घाटियों का निर्माण करती है और साथ ही जलप्रपात, वाटरफॉल जो है वो बनाती है नदी अपने इस स्टेज में। जलप्रपात किसी आ, बहुत ऊंचाई वाले क्षेत्र से जब नदी का जल गिरता है तो उसके रास्ते में जब आ, कठोर चट्टान आ जाती है तो वो उसका कटाव नहीं कर पाती और सीधे अपने निचले भाग में, वहाँ से उस ऊंचाई वाले हिस्से से निचले हिस्से में नदी का जल जो है वो गिरता है, जिसे हम हाँ वाटरफॉल कहते हैं। और इसी का छोटा रूप छिप्रिका। तो इस प्रकार से नदी अपने इस स्टेज में घाटियों का जलप्रपात और छिप्रिकाओं का निर्माण करती है। फिर नदी का सफर आगे बढ़ता है। नदी अपने आ, इस पहाड़ी ढाल वाले हिस्से से गिरिपाद वाले हिस्से में आ जाती है। गिरिपाद मतलब आ, किस आ, किसी पर्वत, जिस पर्वत से वो नदी बह रही है उसका निचला हिस्सा गिरिपाद। अब जैसे ही नदी अपने गिरिपाद वाली अवस्था में आ, गिरिपाद वाली स्थिति में आती है तो क्या होता है, आ, उस स्थलाकृति का या पर्वतीय ढाल जो है, उस पर्वत का जो ढाल है वो बहुत अधिक मंद हो जाता है, बहुत धीमा पड़ जाता है। तो ढाल के सहारे जब नदी बह रही है तो वो अपने साथ बड़े-बड़े गुलाश्म को, बजरी या बड़े-बड़े हम कहें कि बोल्डर्स जो होते हैं वो टुकड़े, ढाल तीव्र है तो अपने साथ बहा कर ले आ रही है। लेकिन जैसे ही ढाल जो है वो मंद हो जाता है तो बहुत तीव्र ढाल से बहुत धीमे ढाल में जैसे ही नदी प्रवेश करती है तो अब उसमें उतनी क्षमता नहीं रह जाती कि वो बड़े-बड़े बोल्डर्स को, गुलाश्म को अपने साथ बहा कर ले जा पाए। और इस कारण से ये नदी जो है वो वहीं पर बड़े गुलाश्म या बजरी के जो टुकड़े होते हैं उसको उस गिरिपाद में ही वो जमाव कर देती है। और इस जमाव के कारण यहाँ पर देखेंगे कि जलोढ़ पंख या जलोढ़ शंकु, एलुवियल फेंस या एलुवियल कोल्स का निर्माण जो है नदी करती है। फिर नदी का सफर और आगे बढ़ता है और इस गिरिपाद वाले क्षेत्र से नदी जो है वो क्रमशः आगे बढ़ती है और किसी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है। और जैसे ही नदी किसी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है तो उस गिरिपाद के बाद का जो सफ़र है वो और बहुत ज़्यादा मंद ढाल, धीमा ढाल वाला क्षेत्र आ जाता है। तो अब क्या होगा कि नदी एकदम समतल क्षेत्र से प्रवाहित होती है, ढाल तो बिल्कुल भी नहीं है और है भी तो बहुत मंद ढाल है। तो अब हम कह रहे हैं कि नदी अपने मैच्योर स्टेज में आ गई है, प्रौढ़ावस्था में आ गई है या मिडिल कोर्स में आ गई है। तो इस अवस्था में हम क्या देखेंगे कि अब नदी में जो है इरोजन कार्य तो करेगी, अपरदन का, कटाव का कार्य तो करेगी ही, लेकिन साथ ही साथ वो निक्षेपण का कार्य भी करती जाती है। वो ऐसे कि जैसे ही वो समतल क्षेत्र से प्रवाहित हो रही है तो इस समतल मैदानी क्षेत्र से प्रवाहित होती है तो ये नदियाँ जो है वो अपने दाएँ बाएँ बल खाती हुई, इठलाती हुई जो है वो अपने मार्ग में चलती है और ढाल वाले मार्ग का अनुसरण करती है। तो कभी क्या होता है कि उस नदी में बाढ़ आ जाता है। तो बाढ़ आने के कारण उस नदी का जो जल है वो पूरे उस क्षेत्र में उसके दाएँ और बाएँ क्षेत्र में फैल जाता है। जो नदी पहले अपने दाएँ बाएँ बल खाती इठलाती हुई चल रही थी, बाढ़ के कारण बाढ़ का पानी जो है वो समूचे क्षेत्र में फैल जाता है। और जब फिर से बाढ़ की स्थिति सामान्य हो जाती है, पानी का लेवल सामान्य हो जाता है, तो वो नदी फिर अपने पूर्व मार्ग में चलने लगती है। तो इसमें हम दो स्थितियाँ देखेंगे। जब पूरे क्षेत्र में बाढ़ का पानी फैलता है तो ये डिपॉजिशन मतलब निक्षेपण का काम करती है और अपने साथ लाए जो उसके सिल्ट, रेत या मृत्तिका इस टाइप के अवसादों को, डिपॉजिट्स को वो अपने दोनों किनारों पर जमाव कर देती है, जिसके कारण इसके मैच्योर स्टेज में बाढ़ का मैदान होता है या जिसे हम फ्लड प्लेन कहते हैं, ये निर्मित होती है। और साथ ही साथ इसकी बहुत महत्वपूर्ण मैदानी क्षेत्र में नदी से बनने वाली स्थलाकृति जो है वो मेंडर्स होते हैं, जिसे हम नदी विसर्प कहते हैं। और इसकी चर्चा भी हमने की है कि जब सामान्य अपने पूर्व मार्ग में सामान्य जो उसका नदी का मार्ग है उससे जब वो प्रवाहित होती है तो दाएँ बाएँ बल खाती हुई, मोड़ लाती हुई, मतलब अगर उसके रास्ते में कोई कठोर चट्टान आ गई तो उस कठोर चट्टान का वो कटाव नहीं कर पाती। क्यों नहीं कर पाती? क्योंकि नदी में जल का आयतन मतलब वो एक बड़े क्षेत्र में फैल गया है और बड़े क्षेत्र में फैलने के कारण उसका ढाल भी बहुत मंद हो गया है। ढाल मंद होने के कारण उस नदी के जल का वेग भी जो है वो बहुत धीमा होता है। तो धीमा वेग कितना कटाव कर पाएगी? जो कोमल चट्टानें होती हैं उनको तो वो बहुत सरलता से काट लेती है, लेकिन जहाँ कहीं भी उसे कठोर चट्टानें मिलती हैं तो नदी अपने मार्ग के कठोर चट्टानों का कटाव नहीं कर पाती और उनसे बिना बिना भिड़े वो उसके आजू बाजी उसके अगल-बगल के रास्ते को तलाश करके जहाँ से उसे ढाल मिल रहा है वो बगल से मोड़ बनाती हुई निकल जाती है। तो इस प्रकार से हम देखेंगे कि मैदानी क्षेत्र या मैच्योर स्टेज में नदी की एक महत्वपूर्ण स्थलाकृति मिएंडर्स या नदी विसर्प होते हैं। इसी नदी विसर्प में भी हम देखेंगे गोखुर झील जो है वो एक महत्वपूर्ण स्थलाकृति होती है, हाँ, इसी मैदानी क्षेत्र में।
क्योंकि जैसे ही नदी में बाढ़ का पानी आता है और वो अपने घुमावदार रास्ते को छोड़कर पूरे क्षेत्र में प्रवाहित होने लगती है और जैसे ही बाढ़ का पानी सामान्य हो जाता है तो ये सामान्य होने के बाद नदी जो है वो अपने पूर्व मार्ग को अपना लेती है और जैसे ही उसने जो अवसादों का जमाव अपने दोनों किनारों पर किया हुआ था, क्योंकि वो घुमावदार मार्ग से बह रही है ना, तो ढाल भी उसका दो प्रकार का होगा, उत्तल और अवतल, एक तरफ उठा हुआ और एक तरफ दबा हुआ जो भाग है वो। तो मोड़ के उस अवतल ढाल में जो डिपॉजिशन है उसका जमाव ज़्यादा होता है और उस जमाव के कारण नदी का कुछ जल जो है वो अवसादों के साथ छूट जाता है और नदी अपने पूर्व मार्ग में उस जलीय क्षेत्र को छोड़कर, उस अवसाद को छोड़कर अपने पूर्व मार्ग से फिर से बहने लगती है, प्रवाहित होने लगती है। तो वो जो उसका छूटा हुआ क्षेत्र है, ये जो हम यहाँ पर सामने पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये छूटा हुआ क्षेत्र गोखुर झील कहलाता है। गोखुर झील या हम इसी को गोखुर, गाय के खुर के समान जो है ये आकृति नजर आती है, इसीलिए इसे गोखुर झील कहा जाता है। गोखुर झील या इसी को हम ऑक्सबो लेक के नाम से जानते हैं। बच्चों, अब ये तो हो गई मैच्योर स्टेज की बात। अब अपने सफ़र में नदी फिर आगे बढ़ती है और अपने अंतिम पड़ाव पर पहुंच जाती है, जिसे ओल्ड स्टेज या लोअर कोर्स कहा जाता है। मतलब उसकी अंतिम यात्रा, जहां उसके बाद फिर वो अपने किसी झील, सागर या महासागर में मिलेगी। तो अब हम क्या देखते हैं, तब तो उसका ढाल जो है वो बहुत मंद हो जाता है, बहुत धीमा पड़ जाता है और ढाल मंद हो जाता है, धीमा ढाल, और उसके कारण जल का वेग जो है वो और बहुत मंद पड़ जाता है। तो ठीक उसी प्रकार इस जो स्टेज में, इस अवस्था में नदी कटाव या अपरदन का कार्य बिल्कुल भी नहीं कर पाती। अब इस स्टेज में वो सिर्फ और सिर्फ डिपॉजिशन या निक्षेपण का कार्य ही करती है। ठीक वैसे ही जैसे किसी मनुष्य का ओल्ड स्टेज आता है तो उसकी कार्य क्षमता बहुत कम रह जाती है, उसी प्रकार से नदी की भी कार्य क्षमता घट जाती है, मतलब वो कटाव या अपरदन का कार्य नहीं कर पाती, अब वो सिर्फ निक्षेपण का कार्य करती है। और जितना भी वो अपने पर्वतीय क्षेत्र और मैदानी क्षेत्र से सफ़र के दौरान जितनी सिल्ट या बजरी और रेत की मात्रा वो लाती है, वो बहाव बहुत अधिक क्षेत्र में फैल जाता है मंद ढाल के कारण, और वेग भी धीमा होने के कारण वो इन महीन अवसादों को भी अपने साथ बहुत दूर तक बहाकर नहीं ले जा पाती और यत्र तत्र जहाँ तहाँ वो उसे उन अवसादों को, चाहे वो रेत, सिल्ट, मृत्तिका जो भी है, वो अपने सामने जमा करती जाती है।
तो ऐसे क्षेत्र जहाँ पर कि समुद्र तल थोड़ा ऊंचा होता है और ढाल मंद, जल का वेग भी बहुत कम होने के कारण ये जमाव जो होता है ये एक त्रिभुजाकार आकृति में, जिसे हम जो नज़र आता है अंग्रेजी के डेल्टा अक्षर के समान, और इसीलिए ये जो बनने वाली आकृति है जो अलग-अलग पूरे एक विस्तृत क्षेत्र में जहाँ नदी अवसाद का जमाव करती है और किनारों से वो निकलती जाती है, तो ये जो त्रिभुजाकार आकृति बनती है उसे डेल्टा कहा जाता है। सभी नदियां डेल्टा बनाती हैं ऐसा नहीं होता, कुछ नदियों का मार्ग छोटा होता है और जब वो तीव्र ढाल, मतलब एक ऐसा ऊंचा क्षेत्र जब वो पहाड़ी कगारों से होती हुई आ, हम कहें कि समुद्र या महासागर में मिलती है, जैसे हम अपने पश्चिमी घाट में या अरब सागर में मिलने वाली पश्चिमी घाट की दो नदियां नर्मदा और ताप्ती की बात करें तो हमें पता है कि पश्चिमी घाट जो है वो एक खड़ा कगार वाला हिस्सा है और नदियों, इन दोनों नदियों का मार्ग भी पूरी प्रायद्वीपीय पठार की जो नदियां होती हैं उनका मार्ग बहुत छोटा होता है। तो ये नर्मदा और ताप्ती नदियां जो हैं वो बहती हुई जब अरब सागर में गिरती हैं तो बहुत तीव्र ढाल के साथ वो निक्षेपण कार्य नहीं करती। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे वो सीधे जो है वो अपना जल अरब सागर में गिरा देती है। तो जहाँ पर बहुत विस्तृत क्षेत्र ना लेते हुए या अवसादों का निक्षेपण ना करके जब नदी सीधे समुद्र में जाकर मिल जाती है तो उस स्थिति में नदी जो है वो एस्चुरी का निर्माण करती है। तो नदी जो है वो अपनी अंतिम अवस्था में या तो डेल्टा बनाएगी या फिर एस्चुरी का निर्माण करती है। तो बच्चों, हमने देखा कि नदी की ये जो तीन अवस्थाएं होती हैं, जो बिल्कुल आ, किसी मनुष्य के जन्म से लेकर मृत्यु तक की जितनी भी अवस्थाएं होती हैं, ठीक उसी प्रकार नदी की भी उत्पत्ति के स्थान से लेकर जहां पर वो समुद्र में विलीन हो जाती है उसके मुहाने तक के सफ़र में ये तीन अवस्थाएं होती हैं और ये तीनों अवस्थाएं जो हैं वो विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियों का निर्माण करती हैं। और कैसे करती हैं? अपरदन के द्वारा और कटाव के द्वारा। अब आइए हम बात करते हैं अपने भारत के अपवाह तंत्र पर। हम भारत के संदर्भ में चर्चा करेंगे। भारत का अपवाह हम पढ़ रहे हैं तो हम देखते हैं कि हमारे भारत का ड्रेनेज सिस्टम या अपवाह तंत्र जो है वो किस प्रकार का है। किसी भी स्थान का जो ड्रेनेज सिस्टम होता है वो वहाँ पर मिलने वाली जो स्थलाकृति होती है, जलवायु है, अपक्षय और अपरदन की प्रक्रियाओं के कारण वनस्पति आच्छादन जो होता है, इन सब का प्रभाव वहाँ पर उस ड्रेनेज सिस्टम पर देखने को मिलता है। और ठीक इसी प्रकार जब हम अपने भारत की बात करेंगे तो हम वहाँ पर देखेंगे कि हमारे भारत में भी यहाँ के जो अपवाह तंत्र हैं, विभिन्न नदियों का जो अपवाह तंत्र है, उसमें हमें मुख्य रूप से यहाँ की स्थलाकृति का प्रभाव जो है वो देखने को मिलता है।
ऐसे तो हम बात करेंगे अपवाह तंत्र की तो उसको हम कई भागों में विभाजित कर सकते हैं। जैसे कुछ नदियाँ बंगाल की खाड़ी में अपना जल जो है वो विसर्जित करती हैं, कुछ नदियाँ अरब सागर में अपना जल जो है वो विसर्जित करती हैं। दूसरा हम देखेंगे तो हिमालय से निकलने वाली नदियाँ और दूसरा है प्रायद्वीपीय पठार की नदियाँ। लेकिन हम विभाजन जिस तरीके से भी चर्चा करें तो हम देखेंगे कि पूरी तरह से ये जो अपवाह प्रणाली है यहाँ की, वो यहाँ मिलने वाली जो स्थलाकृतियाँ हैं या स्थलाकृतियों में जो भिन्नता मिलती है उसका प्रभाव ही हमें यहाँ के अपवाह तंत्र पर देखने को मिलता है।